नमस्कार दोस्तो दोस्तो ये राशी फल चंद्रा राशी पर अधारित है तो आईए जानते है इस दिन चंद्रमा आपकी लिए किस तरह के परिणाम ला रहे है दोस्तो इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में पराक्रम स्थान से गोचर करेंगे यानि चंद्रमा थर्ड पहुत ज्यादा रहेगी और आपकी काम करने की गती भी बढ़ेगी। इस समय में उन लोगों को सबसे ज्यादा फायदा होने वाला है जो अपना व्यापार चोटी-चोटी यात्राओं से करते है यानि उन्हें व्यापार करने के लिए चोटी-चोटी यात्राय करनी पड़त चंद्रमा की नवम भाव पर दुष्टी होने से दिन आप के लिए भागेशाली रहने वाला है लेकिन चंद्रमा पराक्रम छेत्र में गोचर कर रहे है उस वज़े से आपको लगन से काम करना पड़ेगा और मेहनत भी कापी करनी पड़ सकती है व्यापारियों को इस समय में निवेश करने से लाब होने वाला है इस समय में निवेश करने से अच्छा लाब होने की संभावना रहेगी इस समय में अगर आपके छोटे भाई बहन हैं तो उनके साथ आपके रिष्टे और अच्छे बनेंगे अगर स्टूडन्स की बात करते हैं विद्यारतियों की बात करते हैं तो इस समय में students को इस दिन खास ध्यान रखना होगा इस समय में आप भागे की भरोसे बिलकुल भी ना बैठे इस समय में students जितना अधिक परिश्रम करेंगे उतने अच्छे results ला पाएगे जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेगा students के लिए समय वैसे वैसे अच्छा होता जाएगा अगर personal life की बात करते हैं love life की बात करते हैं तो ये समय love life के लिए भी बेहतरीन है इस समय में नए रिष्टे बन सकते हैं और पहले से बने हुए रिष्टे और मजबुत बने और पांच अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर अधरित है लेकिन कभी कभी हमारी personal कुंडिली में बाकी ग्रहों की position कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परियनाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छ रहेगा